नमस्कार दोस्तों, मैं हूं सुरजीत, आप लोगों का हमारा यूट्यूब चैनल में हार्दिक स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को दिखाऊंगा कि आप अपना गूगल का जो अकाउंट है वो परमानेंटली किस तरह डिलीट कर सकते हो, या तो गूगल सर्विस का कोई भी चीज़ जैसे जीमेल या यूट्यूब का अकाउंट किस तरह डिलीट कर सकते हो, इसका पूरा प्रोसेस मैं आप लोगों को दिखाऊंगा। दोस्तों इसके लिए ऐसे तो बहुत सारे प्रोसेस है, आप कोई सा भी एक प्रोसेस मान के आप अपना गूगल का जो अकाउंट है आसानी से डिलीट कर सकते हैं। दोस्तों हो सकता है कि आपका जो Google account आप डिलीट करना चाहते हैं ये आपका मोबाइल में पहले से लॉगिन किया हुआ है या तो नहीं भी हो सकता है। अगर लॉगिन किया हुआ है तो उसके लिए कुछ अलग मानना पड़ेगा, और अगर पहले से लॉगिन नहीं किया है तो उसके लिए अलग तरीका चूज करना पड़ेगा। लेकिन दोस्तों दोनों प्रोसेस सेम ही है, तो आप लोगों को कोई सा भी एक प्रोसेस यूज़ करके आप लोग डिलीट कर सकते हैं। तो देखिए सबसे पहले मैं दिखा देता हूँ, अपना जो मोबाइल फ़ोन है उसका जो गूगल का जो टूल बॉक्स है उसमें आप टच कर दीजिए। उसके बाद गूगल आइकॉन में टच कर दीजिए। टच करने के बाद जो दोस्तों गूगल का जो मेन पेज है ये आप लोगों के सामने कुछ इस तरह खुल जाएगा। दोस्तों सबसे ऊपर में अपना नाम का जो आपका जो अकाउंट है उसका जो लोगो दिखाई दे रहा है ऊपर में, ये इसमें आपको टच कर देना है। दोस्तों अगर पहले से लॉगिन किया हुआ है तो ये रहेगा। उसके बाद मैनेज your Google account दोस्तों दिखाई दे रहा है, यहाँ पर आप टच कर दीजिए। यहाँ पर टच करने के बाद दोस्तों आप लोगों का सामने ये पेज आपका जो है इस तरह कुछ खुल जाएगा। आपका नाम का जो लोगो है, पिक्चर है, यहाँ पर ऊपर में दिखाई देगा। यहाँ पे दोस्तों लेफ्ट राइट स्लाइड करके आप देख सकते हो, यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शन है। यहाँ पे डाटा एंड प्राइवेसी जो ऑप्शन है दोस्तों इसमें आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों नीचे में स्लाइड करते रहिए, स्क्रॉल करते रहिए, यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शन आप लोगों को देखने में मिल जाएगा। देखिए दोस्तों ये आप लोगों के सामने बहुत सारे ऑप्शन है, लेकिन यहाँ पर सबसे नीचे में दिखाई दे रहा है डिलीट ए गूगल सर्विस, मतलब कोई सर्विस अगर जीमेल या यूट्यूब करना चाहते हो तो उसमें होगा। और नीचे में दिखाई दे रहा है डिलीट your Google account, मतलब delete your entire account and data, तो इसमें आपको क्लिक कर देना है। दोस्तों एक बात ध्यान दीजिए क्या, क्योंकि ये Google account एक बार डिलीट हो जाने के बाद लेकिन आप उसको किसी भी तरह से कुछ नहीं कर सकते हो। तो दोस्तों यहाँ पर आपको जो पासवर्ड है, ये आपको जो ईमेल का या Google account का जो पासवर्ड है ये टाइप कर देना है। टाइप करके उसके बाद आपको नेक्स्ट में मार देना है। चलिए दोस्तों ये तो एक प्रोसेस हो गया। तो इस तरह आप अपना कर सकते हो। पासवर्ड मारने का मतलब है ये अकाउंट आपका है, ये वेरीफाई हो रहा है, आपका है कि दूसरे का भी हो सकता है, इसलिए तो दोस्तों आइए दूसरा प्रोसेस मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ। आप अपना मोबाइल का जो सेटिंग ऑप्शन है इसमें जाइए। सेटिंग ऑप्शन में जाने के बाद दोस्तों वहाँ पर नीचे में गूगल नाम का एक आइकॉन दिखाई दे रहा है, गूगल नाम का एक ऑप्शन है, उसमें आप क्लिक कर दीजिए। यहाँ पर दिखाई दे रहा है तो ब्लू कलर में मैनेज your Google account, जो कि ऊपर में आपका जो जीमेल अकाउंट है या Google account है वो दिखाई दे रहा है और आपका पिक्चर भी दिखाई दे रहा है। दोस्तों यहाँ पर सेम पहले जिस तरह दिखाया था उसी तरह राइट लेफ्ट स्लाइड करके आप यहाँ पर देख सकते हो सब ऑप्शन। और डाटा एंड प्राइवेसी ऑप्शन में आपको क्लिक कर देना है। डाटा एंड प्राइवेसी में क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर सबसे नीचे पहले जिस तरह दिखाया था उसी तरह डिलीट your Google account यहाँ पर दिखाई दे रहा है, इसमें आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद सेम पहले जैसा प्रोसेस जिस तरह था उसका आपको पासवर्ड मारने के लिए बोलेगा, क्योंकि आप वेरीफाई करने के लिए कि ये अकाउंट आपका ही है।
तो दोस्तों यहाँ पर अपना पासवर्ड टाइप कर दीजिए और नेक्स्ट में मार दीजिए, उसके बाद आपका अकाउंट डिलीट हो जाएगा। या तो आप बैक मार के अगर इससे भी नहीं हो रहा है तो आपको आइए और दूसरा प्रोसेस दिखा देता हूँ दोस्तों। तो उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, आपका जो क्रोम ब्राउजर है वो ओपन कर लीजिए, गूगल क्रोम ब्राउजर जो है वो ओपन कर दीजिए। उसके बाद गूगल का जो सर्च बॉक्स है उसमें आप टाइप कर दीजिए Google, G double O G L E Google लिख के टाइप कर दीजिए। उसके बाद दोस्तों सबसे ऊपर में राइट कॉर्नर में आपको जो दिखाई दे रहा है आपका एक इंसान का मुंडी टाइप का, हेड टाइप का, जो कि आपका लोगो है। अगर आपका पहले से साइन इन क्या नहीं हुआ है तो इस तरह आएगा। तो पहले साइन इन कर लीजिए, ये आपका जो ईमेल है, गूगल का जो अकाउंट है, इसमें आप टाइप कर दीजिए। अगर दोस्तों पहले से ईमेल लॉगिन किया हुआ रहता गूगल क्रोम में तो ये आपका डायरेक्ट लोगो ही आ जाता है, यहाँ पे अभी डायल करने का कोई जरूरत नहीं होता। उसके बाद नेक्स्ट में मार दीजिए। मारने के बाद दोस्तों आपका जो पासवर्ड है ये पासवर्ड मार के आपको लॉगिन करने के लिए बोला जाएगा। ये देखिए दोस्तों एंटर योर पासवर्ड, मतलब आपका पासवर्ड टाइप कर दीजिए। पासवर्ड टाइप करने के बाद अब आप नेक्स्ट बटन जो है नीचे में दिखाई दे रहा है ब्लू कलर का, उसमें आपको क्लिक कर देना है। दोस्तों ये प्रोसेस जो है अगर पहले से लॉगिन किया नहीं है आपका मोबाइल में, मतलब पहले से आपका अकाउंट लॉगिन किया नहीं है, तो ये प्रोसेस आप कर सकते हो। दोस्तों यहाँ पर आप लोगों को मैं चार पांच प्रोसेस बता रहा हूँ, कोई सा भी एक प्रोसेस यूज करके, सेम ही तरीका सेम ही है, लगभग सेम ही है, आप कोई सा भी एक प्रोसेस यूज करके आप अपना गूगल का जो अकाउंट है आसानी से डिलीट कर सकते हो। तो यहाँ पर अपना पासवर्ड टाइप कर दीजिए। उसके बाद अब नेक्स्ट बटन में मार दीजिए। नेक्स्ट बटन में मारने के बाद दोस्तों आपका जो अकाउंट है ये खुल जाएगा। गूगल का अकाउंट है या जीमेल अकाउंट, कुछ भी आप बोल सकते हैं, गूगल सर्विस का कोई भी अकाउंट। जैसे आप ये Google account delete करेंगे दोस्तों आपका सब सर्विस, गूगल सर्विस बंद हो जाएगा, सब खत्म हो जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पर दिखाई दे रहा है नॉट नाउ में मार दीजिए। उसके बाद दोस्तों आप देखिए सबसे राइट में ऊपर में आपका नाम का जो लोगो है ये आ गया। ये देखिए आपका ईमेल का जो अकाउंट है, गूगल का अकाउंट है, इसमें आ गया। मैनेज योर Google account, उसमें आप क्लिक कर दीजिए जो कि ब्लू कलर का है। उसके बाद दोस्तों पहले जैसा सेम ही तरीके से ऊपर में आप लोगों को दिखाई दे रहा है बहुत सारे ऑप्शन है। स्क्रॉल डाउन आप करके left slide, left right slide करके आप डाटा एंड प्राइवेसी जो ऑप्शन है ऊपर में दिखाई दे रहा है उसमें आपको क्लिक कर देना है। और उसके बाद स्क्रॉल डाउन करके सबसे नीचे में जाना है। जाने के बाद वहाँ पर पहले जिस तरह दिखाई दे रहा था उसी तरह एक ऑप्शन होगा जो कि है दोस्तों ये हो गया डिलीट ए गूगल सर्विस। आपको अगर कोई सर्विस डिलीट करना चाहते हो, सिर्फ जीमेल या यूट्यूब कुछ भी, लेकिन Google account रहना चाहते हो तो आप यहाँ से कर सकते हो। लेकिन आपको पूरा अकाउंट ही डिलीट करना है, Google account ही डिलीट करना है, तो साथ साथ ये सभी एक ही साथ उठ जाएगा। तो आपको क्या करना है, बैक मार के दोस्तों पहले जिस तरह मैं दिखाया था सेम उसी तरह पूरा नीचे में होगा यहाँ पर जो ऑप्शन है delete account permanently, पहले ही मैं जिस तरह दिखाया था उस तरह। दोस्तों ये करने से क्या होगा, आपका जीमेल के साथ आपका यूट्यूब से यूट्यूब जितना कुछ सर्विस है गूगल का सर्विस सब डिलीट हो जाएगा। यहाँ पर दिखाई दे रहा है delete your Google account, delete your entire account and data, इसमें आप क्लिक कर दीजिए।
तो दोस्तों यहाँ पर दिखाई दे रहा है आपका सब चीज़ डिलीट हो जाएगा। आप अगर कुछ डाउनलोड करना चाहते हो पहले से आपका जो अकाउंट में जो चीज़ है अगर डाउनलोड करके रखना चाहते हो तो रख लो, नहीं तो फिर बाद में आपको कुछ नहीं मिलने वाला है। तो आपको यहाँ पर जो चेक बॉक्स है, ये दोनों चेक बॉक्स में आपको ओके मार के राइट क्लिक करके डिलीट अकाउंट में प्रेस कर देना। नीचे में जो बटन दिखाई दे रहा है ब्लू कलर का डिलीट अकाउंट, उसमें मारने से दोस्तों आपका जो अकाउंट है पूरी तरीके से डिलीट हो जाएगा। मतलब आपका ना रहेगा ईमेल, ना यूट्यूब, ना गूगल का अकाउंट, कुछ भी नहीं बचेगा। या तो दोस्तों अपना सेटिंग का जो ऑप्शन है यहाँ पे जाइए, जाने के बाद सेटिंग का जो सर्च बॉक्स ऑप्शन है उसमें आप सिंपली टाइप कर दीजिए गूगल लिख के, G W G L E Google लिख के सर्च मार दीजिए। ये भी एक प्रोसेस है दोस्तों, सबसे आसान प्रोसेस यही है। सेटिंग में जाने के बाद गूगल टाइप कर दीजिए सर्च बॉक्स में, उसमें दोस्तों नीचे में स्क्रॉल करते रहिए, यहाँ पर डायरेक्ट नीचे दिखाई दे रहा है डिलीट योर Google account, यहाँ पर दोस्तों दिखाई दे रहा है डिलीट योर Google account, ये जो है उसमें आपको क्लिक कर देना है। तो इसमें क्लिक करने के बाद क्या होगा, सेम पहले जिस तरह आया था उसी तरह, जो कि दोस्तों आपका जो Google account है उसका लोगो और पिक्चर पूरा ऊपर में राइट कॉर्नर में आप लोगों को दिखाई दे रहा होगा, जहाँ पर मेरा आर लिखा हुआ है। तो दोस्तों ये अकाउंट आप यहाँ से भी आराम से डिलीट कर सकते हो। यहाँ पर दोस्तों दिखाई दे रहा है to continue first verify it's you, enter your password, मतलब ये अकाउंट आपका अपना है, ये वेरीफाई करने के लिए गूगल अपना पासवर्ड टाइप करने के लिए यहाँ पर बोल रहा है। जो Google account का जो पासवर्ड है इसमें टाइप कर दीजिए और ये ब्लू कलर का जो नेक्स्ट बटन है उसमें आप क्लिक कर दीजिए। इसमें क्लिक करने के बाद दोस्तों आपका जो नेक्स्ट पेज है आप लोगों का सामने आ जाएगा। ये देखिए डायरेक्ट बोल रहा है ये कुछ डाउनलोड करना चाहते हैं तो कर लीजिए, नहीं तो बाद में आपको कुछ नहीं मिलेगा। तो आपको क्या करना है, सबसे नीचे में जाके दोनों जो चेक बॉक्स है ये दोनों चेक बॉक्स में ओके मार के राइट कर देना है, मतलब मैं डिलीट ही करना चाहता हूँ, मैं सब समझ रहा हूँ। उसके बाद डिलीट अकाउंट नाम का जो बटन है ब्लू कलर का उसमें आप टाइप कर दीजिए। ये देखिए दोस्तों आपका जो अकाउंट है परमानेंटली डिलीट हो गया। तो कैसा लगा दोस्तों हमारा वीडियो? अगर आपको कुछ हेल्प हुआ तो वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट करके अपना फीडबैक हमें जरूर बताइए। मिलते हैं अगले एक वीडियो में कुछ नया सीख के साथ नए अंदाज में। तब तक के लिए सुस्थ रहिए, स्वस्थ रहिए।